आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली चार दशमलव दो के पार्ट टू वीडियो के अंतर्गत हम प्रश्नों को हल करेंगे। पार्ट वन में हमने प्रश्न संख्या एक से सात तक हल किया था। आज इस पार्ट टू वीडियो में हम प्रश्न संख्या आठ और उसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है एक बटा दो एवं माइनस एक बटा दो के बीच पाँच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो आइए हम लोग देखते हैं कि कैसे इसे हल किया जाता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चूँकि पाँच परिमेय संख्या हमें ज्ञात करना है तो इसके हर को, ये जो परिमेय संख्या दी गई है, इनका हर है, इसका भी हर दो है और इसका भी हर दो है, इसके हर को हम छः के बराबर बनाएँगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम इसे आ, हर को तीन से गुना करेंगे और जब हर को तीन से गुना करेंगे तो हमें अंश से भी करना होगा तीन से गुना, क्योंकि अंश और हर दोनों को एक ही संख्या से गुना करने से उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो ये हो जाएगा तीन बटा छः और ये माइनस एक बटा दो को भी हम इस तरह से करेंगे, माइनस एक बटा दो, इसके भी आ, हर में तीन से गुना करेंगे और अंश में भी तीन से गुना करेंगे, तो ये हमारा आ जाएगा माइनस तीन बटे छः। अब हम देख रहे हैं चूंकि तीन बटा छः इससे छोटी है दो बटा छः, इससे छोटी है एक बटा छः और इससे छोटी है शून्य, शून्य बटा छः या शून्य, और इससे छोटी है माइनस एक बटा छः और इससे छोटी है माइनस दो बटा छः और इससे छोटी है माइनस तीन बटा छः। वैसे तो इन दोनों परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य परिमेय संख्याएँ हैं, लेकिन चूँकि हमें पाँच निकालना है तो देखिए हम लोगों ने पाँच निकाल लिया, एक दो तीन चार पाँच। तीन बटा छः ये किसके बराबर था, एक बटा दो के, इसलिए एक बटा दो से दो बड़ी है और ये इससे छोटी है दो बटा छः, फिर इससे छोटी है एक बटा छः, इससे छोटी है शून्य और इससे छोटी माइनस एक बटा छः और इससे छोटी माइनस दो बटा छः और इससे छोटी ये माइनस तीन बटा छः कौन सी संख्या है जो हमें दी गई थी? माइनस एक बटा माइनस एक बटा दो। इस तरह जो अभिष्ट हमारी परिमेय संख्या है, अभिष्ट यानी इन दोनों के बीच में जो हमें चाहिए था अभिष्ट, या ऐसे लिखते हैं, चलिए, इसलिए एक बटा दो और माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा दो के बीच पाँच परिमेय संख्याएँ हैं। कौन कौन सी हैं ये? ये हमने अभी देखा, दो बटा छः, एक बटा छः, शून्य, माइनस एक बटा छः और ये माइनस दो बटे छः, ये पाँच हो गए, एक दो तीन चार पाँच। प्रश्न संख्या नौ, हल कर प्राप्त परिमेय संख्या का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न में हमें क्या करना है, यहाँ पाँच प्रश्न दिए हुए हैं। पहले इन्हें हल करना है और हल करने के बाद जो परिमेय संख्या आएगी उसका व्युत्क्रम भी निकालना है। तो चलिए इसका मैं एक प्रश्न लेता हूँ। प्रश्न संख्या तीन, ये, ये प्रश्न संख्या तीन लेता हूँ। ये है माइनस नौ बटे चार गुना पाँच बटा तीन और ये ब्रैकेट में है प्लस ये फिर ब्रैकेट तेरह बटे दो गुना दस बटे बारह, इसे हमें हल करना है। ठीक है, क्वेश्चन पहले मिला रह रहा हूँ, ठीक है। अब हम आ, इसे हल करेंगे। तो पहले पुनः हम लिख लेते हैं इसको, माइनस नौ बटे चार गुना पाँच बटा तीन और जोड़ तेरह बटे दो गुना दस बटे बारह।
हम देख रहे हैं, इसमें देखेंगे ये कि क्या ये तिरछा कुछ कटता है क्या? तो ये कैंसिल होता है तीन एका तीन और तीन तिहाई नौ, ये कैंसिल हुआ, इधर से नहीं होगा। इसमें भी ये दो एका दो और दो पीछे दस, ये कैंसिल हो गया। तो अब हमारा आ गया यहाँ इस ब्रैकेट में माइनस पंद्रह बटे चार और इधर आ गया पैंसठ बटे बारह। अब हम क्या करेंगे कि आ, ये परिमेय संख्याओं का योग हो गया, तो इसमें हम कैसे करते हैं कि जो हर है उसे समान करते हैं। तो हर समान करने के लिए हम लौसा निकालते हैं, तो चार और बारह का लौसा हमारा हो जाएगा बारह। तो हम इस चार को बराबर बारह के बराबर करना चाहते हैं, तो इसे हमें गुना करेंगे इसको चार तिहाई बारह, तो अंश को भी करेंगे और यहाँ तो पहले से ही बारह है, तो ये हो गया हमारा माइनस पंद्रह सॉरी पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये हो गया माइनस पैंतालीस बटा बारह और ये हो गया पैंसठ बटा बारह। तो इसका लौसा हमारा बारह है और तो ये हो गया हमारा माइनस पैंतालीस प्लस पैंसठ, ये हो जाएगा हमारा बीस बटा बारह। और इसको इसको जब मानक रूप में लिखेंगे तो ये आ जाएगा पाँच बटा तीन और इसे मिश्र भिन्न में हम लिख सकते हैं। ठीक है, ये यहीं तक पाँच बटे तीन आ गया, मिश्र भिन्न नहीं करेंगे। अब हमको आ, अगला क्या है इसमें देखिए, व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। तो अब हम इसका व्युत्क्रम ज्ञात करेंगे, इसलिए व्युत्क्रम, व्युत्क्रम बराबर ये पाँच बटा तीन है, तो हम लोग जानते हैं इसका व्युत्क्रम क्या होगा, एक भाग पाँच बटा तीन, यही होगा। तो ये इसे हल करते हैं, एक गुना तीन बटे पाँच अर्थात तीन बटे पाँच, ये हमारा व्युत्क्रम आ गया। ये हल करने के बाद ये हल आया पाँच बटे तीन और इसका व्युत्क्रम आ गया तीन बटे पाँच।
प्रश्न संख्या दस, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल पंद्रह बटे माइनस अट्ठाईस है, उसमें एक संख्या माइनस पंद्रह बटे सात है, तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। प्रश्न संख्या दस, तो ये गुणनफल है पंद्रह बटे माइनस अट्ठाईस और एक संख्या दी हुई है, तो जो हमारी दूसरी संख्या होगी वो क्या होगी? इस गुणनफल में अगर हम इस एक संख्या से ये जो पहली संख्या उसे भाग दे दें तो दूसरी संख्या मिल जाएगी। इसलिए दूसरी संख्या बराबर पंद्रह, ये जो गुणनफल है पंद्रह बटे माइनस अट्ठाईस और इसमें भाग देते हैं माइनस पंद्रह बटे सात से, ये जो पहली संख्या है, तो दूसरी संख्या मिल जाएगी। पंद्रह बटे माइनस अट्ठाईस है तो इसे हम आ, लिखते हैं माइनस पंद्रह बटे अट्ठाईस। अब ये भाग है तो इसे अब हम गुने में बदल देते हैं, ये गुना हो गया तो ये हो जाएगा माइनस सात बटे पंद्रह। अब हम देख रहे हैं कि आ, ये तिरछा गुना कर, तिरछा कैंसिलेशन करते हैं, क्रॉस कैंसिलेशन, तो ये पंद्रह एका पंद्रह और ये पंद्रह एका पंद्रह। उसी तरह से इधर भी होगा सात एका सात, सात चौके अट्ठाईस। तो ये हमारा अंश में क्या बच गया, माइनस एक और यहाँ माइनस एक, तो एक हो गया, और यहाँ चार एका चार, तो दूसरी संख्या हमारी आ गई एक बटा चार। प्रश्न संख्या ग्यारह, माइनस पाँच बटे सात में क्या जोड़ें ताकि दो बटे तीन प्राप्त हो। तो आइए देखें इसे कैसे हल करते हैं। आ, इसमें क्या जोड़ेंगे कि दो बटे तीन आ जाएगा, तो अगर दो बटे तीन से इसे हम आ, घटा दें तो हमें आ, जो अभिष्ट संख्या है वो मिल जाएगी। इसलिए अभिष्ट संख्या बराबर दो बटा तीन घटाओ माइनस पाँच बटे सात। तो ये हो जाएगी दो बटा तीन और ये ब्रैकेट हटाएंगे तो ये माइनस और यहाँ माइनस पाँच बटा सात। अब ये चूँकि परिमेय संख्याओं का घटाव हो गया तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इनके हर को समान करना होगा, और हर को समान करने के लिए हम इनका लसा निकालते हैं। तो तीन और सात का लसा कितना होगा, इक्कीस। तो हमें इस परिमेय के हर को भी इक्कीस बनाना होगा और इसे भी इक्कीस बनाना होगा।
तो इसके लिए हम क्या करते हैं, दो बटे तीन है ये, ये तो तीन को हम सात से गुना करते हैं तो इक्कीस हो जाएगा। तो अंश में भी हमें सात से गुना करना होगा और इधर माइनस पाँच बटे सात है तो इसे हमें तीन से गुना करना होगा और यहाँ अंश में भी तीन से। अब देखते हैं ये सात दूना चौदह हो गया और ये सात तिहाई इक्कीस, ये माइनस और ये माइनस पाँच तिहाई पंद्रह और ये इक्कीस, तो ये हमारा हो जा रहा है ल सौ इक्कीस, तो यहाँ हो गया चौदह और ये माइनस और ये माइनस पंद्रह, तो ये हो जाएगा चौदह और ये ब्रैकेट हटेगा तो माइनस माइनस प्लस और ये पंद्रह बटा इक्कीस यानी उनतीस बटे इक्कीस। तो यही हमारी अभिष्ट संख्या थी। इसे अगर हम माइनस पाँच बटे सात में जोड़ेंगे तो दो बटे तीन आएगा। तो ये आप वेरीफाई भी कर सकते हैं, माइनस पाँच बटे सात में इसे जोड़ें और देखें कि ये दो बटे तीन आता है अथवा नहीं। प्रश्न संख्या बारह, माइनस तीन बटे पाँच में क्या घटाया जाए कि चौदह बटे पंद्रह प्राप्त होगा। आइए देखते हैं कैसे इसे हल करते हैं। इसमें से क्या घटाया जाए कि ये, ये इतना प्राप्त हो जाए। तो ये जो हमारी अभिष्ट संख्या होगी, अभिष्ट संख्या ये जो होगी, इसमें से क्या घटाया जाए तो इतना चाहिए। तो अर्थात हम इससे अगर हम चौदह बटे पंद्रह को घटा दें तो जो हमारी अभिष्ट है वो आ जाएगी। तो आइए इसको घटाते हैं, माइनस तीन बटे पाँच घटाओ चौदह बटे पंद्रह। तो आ, ये परिमेय संख्या के घटाव में हमें इन हरों को बराबर करना होगा, ये समान करना होगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, लसा निकालते हैं। यहाँ पाँच और पंद्रह का, तो लसा आएगा पंद्रह। तो ये जो पहली वाली परिमेय संख्या है माइनस तीन बटे पाँच, तो इसके हर को पंद्रह बनाने के लिए हम तीन से हर को गुना करेंगे, तो अंश को भी करेंगे तीन से, और ये माइनस चौदह बटे पंद्रह, इसका हर तो पहले से पंद्रह है। अब आ, ये पहली वाली हो गई माइनस नौ बटे पंद्रह और ये माइनस, ये इधर माइनस और ये इसके बाद चौदह बटे पंद्रह। तो पंद्रह और पंद्रह का लस तो पंद्रह ही हो गया, और यहाँ हो गया माइनस नौ और माइनस चौदह, तो ये कितना हो गया माइनस तेईस बटे पंद्रह। तो यही, ये इसी को हमें घटाना होगा, तो ये हमें प्राप्त हो जाएगा।
प्रश्न संख्या तेरह, दो पूर्णांक एक बटा दो मीटर कपड़े का मूल्य पचास रुपया है, तो पंद्रह मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कीजिए। आइए देखें कैसे हल होगा ये। चूंकि दो पूर्णांक एक बटा दो मीटर कपड़े का मूल्य बराबर ये पचास रुपया, तो इसलिए एक मीटर कपड़े का मूल्य ये कितना हो जाएगा, पचास में हम ये अढ़ाई मीटर से भाग दे देंगे, भाग दो पूर्णांक एक बटा दो। आइए यहाँ पर थोड़ा इसे हल भी कर लेते हैं। पचास भाग, और ये आ, मिश्र भिन्न है, इसे विषम भिन्न में बदल लेते हैं, दो दूनी चार, एक पाँच बटा दो, अर्थात ये पचास गुना दो बटे पाँच ये हो गया। तो अभी हम कितना चाहिए, पंद्रह मीटर, इसलिए पंद्रह मीटर कपड़े आ, का मूल्य बराबर ये एक मीटर का इतना आया है तो पंद्रह मीटर का पंद्रह गुना हो जाएगा, पंद्रह गुना पचास गुना दो बटे पाँच। तो ये पाँच से ये कटेगा तो पाँच एका पाँच और पाँच तिहाई पंद्रह, तो ये हमारा हो जा रहा है पाँच तिहाई पंद्रह दूनी तीन, तीन सौ, तीन सौ रुपये। तो पंद्रह मीटर कपड़े का हमारा मूल्य आ गया तीन सौ रुपये। प्रश्न संख्या चौदह, रेशमा को दो बटे तीन किलोमीटर दूरी अपनी साइकिल से तय करने में चालीस मिनट लगता है। उसी चाल से सात बटे तीन किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो आइए देखते हैं, इसे बनाते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, चूंकि दो बटे तीन किलोमीटर दूरी तय करने में लगा समय। ये कितना लग रहा है? चालीस मिनट। चालीस मिनट। इसलिए एक किलोमीटर दूरी तय करने में लगा समय कितना लगेगा? ये चालीस भाग दो बटा तीन, अर्थात चालीस गुना तीन बटा दो। इसलिए हमें कितना और दूरी का समय चाहिए? सात बटे तीन। तो सात बटे तीन किलोमीटर दूरी तय करने में लगा समय बराबर सात बटा तीन गुना चालीस गुना तीन बटा दो। तो देख रहे हैं तिरछा जो कैंसिलेशन हम लोग करते हैं तो ये तीन एका तीन तीन एका तीन ये हो गया, और ये दो से दो दूनी चार और ये शून्य यानी बीस हो गया। तो ये कितना आ गया? सात दूनी चौदह यानी एक सौ चालीस मिनट। और इसे हम लिख सकते हैं एक सौ बीस मिनट और जोड़ फिर बीस मिनट, एक सौ बीस मिनट जोड़ बीस मिनट। हमने ऐसा क्यों किया? 120 मिनट हो गया दो घंटा, क्योंकि 60 मिनट में एक घंटा होता है, इसलिए 120 मिनट में दो घंटा और ये 20 मिनट। तो हमारा उत्तर आ गया दो घंटा 20 मिनट, इतने समय उसे लगेगी।